जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में sheetala saptami जो व्रत है वो कब रखा जाएगा, किस दिन रखा जाएगा, शुभ मुहूर्त, महत्व, पूजा विधि जो है वो क्या रहने वाली है, आइए जान लेते हैं। सबसे पहले इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ sheetala saptami व्रत जो है वो कब रखा जाएगा। तो जो sheetala saptami व्रत है वो सोमवार को 1 अप्रैल को sheetala saptami व्रत जो है वो किया जाएगा। बात करूं जो sheetala saptami के पूजन का जो समय है, जो सप्तमी तिथि है वो कब से प्रारंभ हो रही है, तो sheetala saptami जो है वो 31 मार्च को रात्रि को नौ बज के तीस मिनट पे प्रारंभ हो रही है और अगले दिन यानी 1 अप्रैल को नौ बज के दस मिनट पे इसका जो समापन है वो हो रहा है। इसीलिए दिन सोमवार को 1 अप्रैल को ही साल 2024 में sheetala saptami व्रत जो है वो किया जाएगा। sheetala saptami वाले दिन बहुत सारे भक्त जो हैं वो उनके सम्मान के लिए मुंडन भी करवाते हैं। बहुत सारी महिलाएं अपने संतान की लंबी आयु के लिए व्रत करती हैं, उनकी सलामती की दुआ करती हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस दिन जो बासोड़ा है बनाते हैं, खाते हैं, उसकी विधिवत तरीके से पूजन अर्चन जो है वो करते हैं। किस प्रकार से जो sheetala saptami व्रत है उसका क्या महत्व होता है और पूजा विधि जो है वो किस प्रकार से होने वाली है, आइए एक नज़र जो है वो डाल लेते हैं। सबसे पहले अगर sheetala saptami के महत्व के बारे में बात करें तो स्कंद पुराण में इसका उल्लेख है, या यूं कहूँ कि स्कंद पुराण में ऐसा वर्णन किया गया है कि शीतला माता को पार्वती और माता दुर्गा का अवतार कहा गया है। जो संक्रमण या जो चेचक होते हैं उनको ठीक करने के लिए जो भी भक्त होते हैं हिंदू, वो लोग माँ शीतला की पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही साथ शीतला शब्द का जो अर्थ होता है, शाब्दिक अर्थ, वो ठंडा होता है। तो जब हम शीतला माता की पूजा करते हैं या शीतला माता का व्रत करते हैं तो शरीर में शीतलता प्रदान होती है और जो शरीर है वो ठंडा हो जाता है। इसलिए शीतला माता का जो व्रत है, जो पूजा अर्चना है वो किया जाता है। साथ ही साथ sheetala saptami जो है वो किस प्रकार से मनाई जाती है, क्या करना चाहिए, तो इस दिन जो त्यौहार होता है वो बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से मैं बताऊं कि महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन ताज़ा भोजन पकाने से बचना चाहिए। इस दिन केवल पिछले दिन तैयार बासी भोजन का सेवन करना चाहिए, जिसका अर्थ होता है बासोड़ा, और बासोड़ा का अर्थ होता है बासी भोजन। इसलिए इस दिन sheetala saptami बासोड़ा भी कहा जाता है। माना जाता है कि इस दिन पहले से ही सुरक्षित रूप से संग्रहित जो मसाले होते हैं या सादा भोजन होता है, ठंडा भोजन होता है, प्राचीन शास्त्रों में इसका पाचन तंत्र में आराम मिलता है, इसीलिए हमें ठंडा भोजन जो है वो करना चाहिए। बहुत सारे लोगों का मानना है कि इस दिन गुनगुने पानी से स्नान करना चाहिए और बहुत सारे लोगों का मानना है कि इस दिन ठंडा पानी जो है वो स्नान में लेना चाहिए। लेकिन गर्म गर्म पानी जो है उससे स्नान नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो शीतला माता हैं वो ठंडी हैं और उनकी जो कहानी है उसमें भी यही वर्णन किया गया है कि शीतला सप्तमी वाले दिन जो भी व्रत करती हैं माताएं बहनें वो ठंडा भोजन बनाती हैं, ठंडा खाती हैं। बहुत सारे लोगों के यहाँ चावल और जो दही होता है उससे पूजा अर्चना की जाती है। बहुत सारे लोगों के यहाँ पकवान बनते हैं, बहुत सारे लोगों के यहाँ बाटी और दही चूरमा जो है वो चढ़ाया जाता है। तो आपके घर की जो भी परंपरा है, आपके घर का जो भी विधान है, आपके बड़े जिस प्रकार से करते चले आ रहे हैं, आप उस प्रकार से भी कर सकते हैं। या अगर आपको नहीं पता है तो फिर आप ठंडी जो भी चीज़ें बनाएं, बिना मान लीजिए कि लहसुन प्याज का भोजन ना बना के सीधा सिंपल भोजन जो है वो बना के और बासी भोजन मतलब ठंडा भोजन जो है वो चढ़ाना चाहिए। माता शीतला को जो भोग है वो लगाना चाहिए और स्वयं भी वही भोजन खाना चाहिए। भूल कर भी जो भोजन गर्म है वो ना बनाना चाहिए और ना ही खाना चाहिए। इस दिन का यही नियम जो है वो बताया गया है। साथ ही साथ कौन-कौन से कार्य जो है वो करने चाहिए, तो इस दिन पर सुबह जल्दी उठकर अगर आपके यहाँ की घर की परंपरा है ठंडा पानी तो ठंडे पानी से, नहीं तो हल्के गर्म पानी से मतलब कुनकुने पानी से स्नान करना चाहिए। इसके बाद मंदिरों में जाके पूजा अर्चना करना चाहिए, अपने स्वास्थ्य की जो कामना है उसके लिए अनुष्ठान करवाना चाहिए, व्रत की कथा पढ़नी चाहिए। माता जो शीतला माता हैं उनकी एक तरीके से श्रद्धांजलि जो है, या यूँ कहूँ कि उनकी भक्ति में जो भाव विभोर लोग होते हैं वो इस दिन मुंडन भी करवाते हैं। तो अगर आपके यहाँ ये परंपरा है तो आप मुंडन भी करवा सकते हैं। जो भी माताएं बहनें होती हैं वो अपने संतान की सुरक्षा के लिए, संतान की अच्छी सेहत के लिए इस दिन व्रत भी करती हैं। तो आपके यहाँ जैसा भी रिवाज है आप उस प्रकार से कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि चेचक जैसी, खसरा जैसी बड़ी जो बीमारी होती हैं, जैसे बहुत सारे लोग छोटी माता या बड़ी माता के नाम से जानते होंगे, तो ये जो बीमारी होती है या ये ये एक तरीके से जो चेचक वगैरह हो जाते हैं उनसे निजात पाने के लिए, उनसे बचने के लिए बासोड़ा माता की पूजा या सप्त जो शीतला सप्तमी की पूजा है वो की जाती है। अगर आपके यहाँ होती है तो आप लोग ज़रूर कीजिए और अपनी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।